कांग्रेस लीगल सेल के पूर्व अध्यक्ष और पूर्व महाधिवक्ता शशांक शेखर ने बीजेपी का दामन थाम लिया। गुरुवार को डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा शशांक शेखर को लेकर बीजेपी कार्यालय पहुँचे, जहाँ उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा की मौजूदगी में बीजेपी की सदस्यता ग्रहण की। इस दौरान उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल, बीजेपी विधायक संजय पाठक भी मौजूद रहे। शशांक शेखर ने कहा, अयोध्या में श्रीराम के विग्रह की प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम का निमंत्रण ठुकराकर कांग्रेस ने बहुत गलत किया। सनातन को मानने वाले प्रतिदिन अपने आराध्य श्री राम की पूजा अर्चना करते हैं। ऐसे में 500 साल के बाद जो सपना पूरा हुआ है, लेकिन कांग्रेस ने जिस तरह से निमंत्रण को अस्वीकार किया वह गलत है, इसलिए मैं कांग्रेस को छोड़कर बीजेपी में शामिल हुआ।
मन प्रसन्न है, सही जगह पे हूँ। राम राज्य की परिकल्पना को साबित होते हुए हम देख रहे हैं। राम जी का मंदिर बन गया। अब विकास की बात आती है तो मोदी जी जैसा विकास की रफ्तार देने वाला ना कोई भूत ना कोई भविष्य में मुझे दिखाई देता है कि ऐसा यशस्वी प्रधानमंत्री हमारे देश में। इन्हीं सब विचारधाराओं को लेते हुए और हिंदुत्व को लेते हुए मैं आज साथ में हूँ बीजेपी के, और इसलिए मैंने यहाँ पे सोचा है कि जो कुछ भी मेरे से बन पड़ेगा वो मैं करूँगा आगे विकास को बढ़ाने के लिए, मोदी जी का साथ देने के लिए और प्रदेश के सभी वरिष्ठ हमारे जो नेतागण हैं उनका साथ देने के लिए। ये आप देख तो रहे हैं, रा, राम जन्म राम जन्मभूमि जैसी बड़ी इशू पे अगर एक हिंदू को आप बोलें कि आप नहीं जाएँगे तो उससे मन टूटता है और परिस्थितियों का बोलना कुछ बनता नहीं है।